किन आधारों पर तलाक का केस किया जाता है कोर्ट में फाइल? बहुत सारे आधार हैं। सबसे ज़्यादा जो आधार लिया जाता है, यानी जो ग्राउंड लिया जाता है, वो क्रुएलिटी का लिया जाता है, जहाँ पर मानसिक और शारीरिक प्रताड़ना, मेंटल और Physical Cruelty की बात की जाती है। इसके अलावा भी काफ़ी सारे आधार हैं, लेकिन अगर आपसी सहमति तलाक नहीं है तो आप कॉन्टेस्टेड divorce इंडिया में तभी फाइल कर सकेंगे जब आपके पास कुछ ना कुछ आधार हो। आधार में क्या? जैसे mental cruelty, physical cruelty, ये तो क्रुएलिटी का एक पार्ट हो गया। इसके साथ ही adultery, मतलब पति या पत्नी का किसी और के साथ में शारीरिक संबंध। डिजर्शन, पति ने पत्नी को छोड़ दिया, पति ने पत्नी को छोड़ दिया, तो जब एक दूसरे में से कोई एक किसी को छोड़ देता है उसे भी आधार लिया जाता है, जिसे हम डिजर्शन का ग्राउंड ले सकते हैं। वेनेरियल डिसीजेस का भी एक ग्राउंड होता है जहां पर कुछ ऐसी बीमारियां कंसीडर की गई हैं जो ठीक ना हो सकें, और जब वो बीमारियां ठीक ना हो सकें तो उसे भी तलाक का एक आधार बनाया जाता है और तलाक का आधार लिया जा सकता है। कॉन्टेस्टेड divorce की मैं बात कर रहा हूँ और इसी में जिक्र आता है पागलपन का भी। और जो सीजोफ्रेनिक या सीजोफ्रेनिया एक बीमारी होती है, जो पागलपन, मानसिक व आंशिक तौर पर पागलपन, इसे भी एक आधार लिया जाता है क्योंकि ये बीमारी ठीक नहीं होती, लाइलाज बीमारी है, इस वजह से इसे भी एक ग्राउंड या आधार लिया जाता है तलाक का। और अगर किसी की शादी झूठ बोल करके कराई गई तो एनलमेंट का भी ग्राउंड होता है, वॉइड करने का, वॉइडेबल मैरिजेस के आधार बन जाते हैं और शादी को समाप्त करने का जो सेक्शन 12 का केस है हिंदू मैरिज लॉ में या स्पेशल मैरिज एक्ट, तो उसमें भी कंसीडर किया जाता है इस ग्राउंड को, इस आधार को, जहां पर सीजोफ्रेनिया भी एक आधार है। रिनाउंसिएशन फ्रॉम वर्ल्ड, मतलब दुनिया से संन्यास ले लेना, अब मुझे कोई मतलब नहीं है दुनिया से, मैं साधु सन्यासी बन गया, मैंने मस्जिद में जाकर के अब बस मेरे को एक ही काम करना, मुझे अपने पति और पत्नी से कोई मतलब नहीं है। तो जब कभी ऐसी स्थिति आ जाए तब उसे भी आधार बनाया जा सकता है। या पति और पत्नी 7 साल से देखे नहीं गए, पाए गए नहीं, सुने नहीं गए, किसी के द्वारा जानकारी नहीं कि वो हैं भी अब इस दुनिया में कि नहीं है, इस कंडीशन पर भी एक आधार बन जाता है। तो इस प्रकार से ये आधार हैं। बिना आधार आप कोर्ट में अगर जाएंगे आप लेने के लिए तलाक, तो हो जाएगा आपका तलाक निराधार। इस वजह से आप आधार के बिना ना जाएं, अदरवाइज हो जाएगा आपका तलाक निराधार। इस बात को आप ध्यान में रखें कि जब कभी भी आप तलाक के लिए कोर्ट में जाएं तो आपका जो केस है वो मजबूत होना चाहिए, आपके पास सबूत है वो मजबूत होने चाहिए, क्योंकि लगातार आप 2-4 साल भी केस अगर लड़ते रहो तो आप अपने केस को साबित अगर नहीं कर सकोगे तो आपको तलाक नहीं मिलेगा। इस वजह से काफ़ी ज़रूरी हो जाता है कि आप अपने कोर्ट केस को प्रूफ करो, जो आपने divorce case किया है या जो भी आपने family law से रिलेटेड केस किया है उसे आप प्रूफ करो, कोर्ट में साबित करो। तो ये जो आधार मैंने कुछ एक आपको बताएं, इन आधारों को आप ध्यान में रखें। अगर आपका ऐसा कुछ आधार बनता है तो बेशक जाएं, अगर नहीं तो आप बिल्कुल भी ना जाएं। तो मतलब क्रुएलिटी, डिजर्शन, कन्वर्जन, धर्म में भी परिवर्तन हो जाना, मेरा धर्म मुस्लिम है मैं हिंदू में कन्वर्ट या क्रिश्चियन में कन्वर्ट हो गया तो जो ऑपोजिट स्पाउस है वो राइट दे देगा कि वो मुझसे तलाक ले ले, मैं उससे तलाक नहीं ले सकता, वो मुझसे तलाक ले सकती है। Adultery, किसी और के साथ शारीरिक संबंध, डिसीजेस, कुछ वेनेरल डिसीजेस फैलने वाली या कुछ सीरियस प्रकार की जो एच I V AIDS जैसी जो बीमारियां अगर ये आपके पार्टनर को है, आपके हस्बैंड या वाइफ को है, तो आप प्रोसीड कर सकेंगे। जो मेंटल डिसऑर्डर है, जहाँ पे मैंने आपको सीजोफ्रेनिया बताया, वो भी एक आपका आधार बना देता है। रिनाउंसिएशन ऑफ वर्ल्ड मतलब संन्यास ले लेना, और प्रिजम्पशन ऑफ डेथ, सात साल से पाया नहीं गया, मिला नहीं गया, सुना नहीं गया, उस कंडीशन पर भी आपको मिल जाता है तलाक। और it is a ground of presumption of death, ऐसा मान लिया जाता है कि अब आप इस दुनिया में नहीं हैं, ये आपका आधार बन जाता है। तो जब ये आधार है तो आप तलाक के लिए जाएं, अन्यथा इंतज़ार करें और सलाह लें वकील की। किसी जानकारी के लिए बात करना चाहें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से डायरेक्ट अपॉइंटमेंट बुक करके आप कर सकेंगे मुझे बात। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें।